हलो फ्रेंड्स लक्ष्मी वेज कीचन एंड लाइफ ही श्टाइल में आप सभी का स्वागत हैं सिर्दर्द का कारण चाहे जो भी हो पर यह बहुत ही बड़ी समस्या बन जाता है यदि समय रहते इसका निवारन करना चाहते हैं तो हमारे नूस्खे अवस्य अजमाएं को सोने से पहले लेने से अराम मिलता है नंबर दो दालचीनि को पानी में खुब बारिक बीस कर लेफ बना कर सिर पर लगाने से सिर्दर्द में फायदा होता हैं नंबर तीन दर्द के समय नाग के छेद में एक एक बून सरसो का तेल डाल कर उपर को सूने से अराम मिलता है नमबर चार 10 ग्राम काली मीट्स चबा कर उपर से 20-25 ग्राम देशी घी पीने से आधा सीसी माइग्रेन का दर्द दूर हो जाता है नमबर पांच पिपर मिंट में ऐसे तेल पाए जाते हैं जो मास पेशियों की जकडन को दूर कर सीर दर्द से छुटकारा दिलाते हैं अतह सीर दर्द सुरू होते ही एक कप पिपर मिंट चाय पी ले नमबर चै सफेत कनेर की सूखी जड़ को पीस कर माथे पर लगाए यह प्रियोग माह में पांच बार करे नमबर साथ रोजाना सुबा एक मीठा सेव नमक लगा कर खाने से पुराना सीर दर्द दूर हो जाता हैं यह प्रियोग 15 दिन करे नमबर आठ सुद्ध घी में कैसर मिला कर सुंगने से आधा सीसी माइग्रेन का दर्द दूर होता है नमबर नौ नेमित रूप से सोते समय सीर वपैर के तलवों की सुद्ध देशी घी से मालिस करे इससे माइग्रेन भी दूर होता है और परियाप्त नीन भी आती है नमबर दस कब्ज के कारण सिर दर्द हो तो बरी हरण को बारिक पीश कर थोड़ा नमक मिला कर रात को पानी से फाक लेना चाहिए नमबर ग्यारा सिर दर्द किसी प्रकार बंद ना होने पर पुराना गूर 10 ग्राम काले तील 6 ग्राम थोड़ा सा दूद ले गूर और तील को जरा जरा दूद डाल कर पीशते जाए जब मलहम जैसा तयार हो जाए तो पूरे मस्तक पर लेप करे कनपटियों पर भी लेप करे नमबर 12 सर्दी लगने से दर्द होता है तो तुलफी की चाय पिए और केसर, जावित्री, सोट, बालचड को घी में मिला कर सीर पर लेप करे नमबर 13 सीर में दर्द होने पर कान में दो तीन बून नीवु का रस गर्म करके डालने से ततकाल लाब होता है नमबर 17 अजवाइन के बारिक चून की मात्रा लेने से सीर दर्द, नजला और मस्तिस्त, गत, क्रीमी, नश्ट हो जाते हैं नमबर 16 दालचीनी का तेल एक या दो सीर पर लगा कर मलने से सर्दी के कारण होने वाला सीर दर्द ठीक हो जाता है नमबर 16 गाजर के पत्तो को पानी में उबाल कर उस पानी को ठंड़ा करके नाक और कान में डालने से पुराने से पुराना सीर का दर्द दूर हो जाएगा नमबर 17 जिस भाग में दर्द हो धर के नाक में तीन चार बुंदे सर्सो का तेल डाल कर सुने से दर्द एकदम बंद हो जाता है दो चार दिन इस प्रकार करने से दर्द सदा के लिए मिट जाता है नमबर 18 सवेरे सुर्वोदय से पूरू उठकर हरे कच्चे अमरूत तोड़े और सिल पर रगड कर लुगदी बना ले मस्तक के उतने स्थान पर इसका लेप करे जितने पर दर्द हो रहा हो दो दिन ही दिन में लाब होगा नमबर 19 दो ग्राम अद्रक को दो ग्राम नीबू के रच में सेंधा नमक मिला कर बड़े चमच में गर्म करे ठंडा होने तक नतनों में उसकी भाब दे छिक्के आएगी सिर्दर्द ठीक हो जाएगा नमबर 20 तूसी की छोटी सी बौर लेकर छाय में सुखा दे बारिक पीस ले दो ग्राम चून जहद में मिला कर चाटे सिर्दर्द दूर हो जाएगा तो फ्रेंड्स आप सबको मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक का और जादते जादा दोस्तों और फेमली में सेयर करिएगा चैनल पर नए है तो चैनल को सस्क्राइब करके बगल में घंटी का बटन जरूर प्रेस कर दिजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिले तो मिलती हूँ ऐसे ही नए नए टिप्स वीडियो में तब तब के लिए बाई बाई एंड टेक क्यार थाइंक्स पोर वाचिंग माई वीडियो